bcom प्रोग्राम के कितने बच्चे हैं? अच्छा <laughs> बैच में पूछ रहे हैं कितने बच्चे हैं, किसका? हम्म, अट्ठाईस मई को कॉर्पोरेट का एग्जाम है। बिल्कुल बिल्कुल, डेट शीट आ गई है। चलिए देखते हैं क्या है, एक बार ध्यान दीजिए। कहता है भावना करीना लिमिटेड ऑफर, यानी ऑफर का मतलब इशू, इशू किए हैं कितने शेयर? दस हजार। सौ रुपए का एक है सब्सक्रिप्शन एट अ प्रीमियम बीस, यानी भैया सौ का शेयर और प्लस बीस रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम, सौ का शेयर बीस का सिक्योरिटी प्रीमियम। कहता है एप्लीकेशन पे दस, तो यहाँ पे कुछ सिनेरियो ऐसी है, दस एप्लीकेशन पे, अलॉटमेंट पे चालीस, और चालीस इंक्लूडिंग प्रीमियम, मतलब बीस तो हो गया share capital और बीस हो गया सिक्योरिटी प्रीमियम। फर्स्ट कॉल है बीस का, फर्स्ट कॉल बीस का, सेकंड कॉल तीस का, सेकंड कॉल तीस का, ठीक है। बैलेंस ऑन फाइनल कॉल, तो भैया बैलेंस भी बचा है क्या? चेक करके बताओ कितना बचा है। दस, हाँ तो कितना टोटल कितना बन रहा है? हाँ तो बीस बैलेंस है ना, ठीक है ना, ठीक है। सर एग्जाम में भी वैसे ही लिखना है, लिखेंगे क्या? देखो ये करने से ना वीडियो ब्लर, ओहो हाँ सही बोल रहे हो, वीडियो ब्लर होगी थोड़ी, क्योंकि मैंने इंटरनेट कोई दूसरा यूज़ कर रहा था अभी। मैं आ जाते हैं यहाँ के इंटरनेट पे, कुछ डेटा चेकिंग कर रहे थे। अब ठीक हो जाएगी पाँच मिनट में, मैं रिफ्रेश में मार देता हूँ। एक सेकेंड, क्लियर हो गई वीडियो? सर वापस आ गए Shiksha Dham. Sir new app आएगा क्या शिक्षा धाम का? यस, दो से तीन दिन न्यू के अपडेट्स मिलेंगे आपको और उस पर फीचर्स ऐड कर रहे हैं हम। द कंपनी रिसीव एप्लीकेशन बारह हजार, तो एप्लीकेशन रिसीव कितने हैं आज? सिर्फ ये मैं आपको चेक करना चाहता हूं और मैं पूरा सॉल्यूशन कराऊंगा हालांकि। और दस हजार share were allotted pro rata basis. Head कहता है कि दस हजार share were allotted pro rata basis. तो भैया हमने इशू दस हजार किए थे, तो अब बारह हजार एप्लीकेशन आए जिसको दस हजार ही दिए, रिफंड नहीं है। तो इसका मतलब अगर मैं सिचुएशन बनाऊं तो जिसने मांगे दस हजार, ओ सॉरी बारह हजार, जिसने मांगे होंगे कितने, उसको मिले होंगे, यही कहानी बन रही है, ठीक है ना। आगे देखते हैं क्या कहते हैं। होल्डर, होल्डर का मतलब जिसके पास थे चार सौ share fail to pay first and after due notice their share were forfeited. तो यहां पे फर्स्ट कॉल पे एक व्यक्ति फेल हो गया जिसके पास चार सौ शेयर है, ठीक है, और नोटिस दिया, उसके बाद फोरफीचर कर लिया। The amount payable on second call were paid full except of holder दो सौ शेयर। और जब सेकंड कॉल पे आए तो यहाँ सबके पैसे आ गए, सिर्फ दो सौ शेयर होल्डर के यहाँ पे पैसे नहीं आए। Share were failed and pay, share were failed to pay and two fifty out of four hundred share were forfeited reissue. और सर हमारे जो टोटल चार सौ शेयर थे हमने री इशू क्या करें। अब इसका क्या कहता है देखना, सेकंड कॉल वाले का क्या कहता है, कहता है कि the amount payable except two hundred share were fail to pay. अब बताओ क्या इसका शेयर फॉरफीचर हुआ? नहीं हुआ इसका शेयर फॉरफीचर। समझ में आ रही बात आपको? इसका फॉरफीचर ही नहीं किया, बस इसका फेल हो गया, रहने दो भाई। फॉरफीचर किसका हुआ? सिर्फ चार सौ वाले का हुआ, और वो भी फर्स्ट कॉल पे हुआ है। तो मींस आप ध्यान से समझना, यहाँ पे वो कैलकुलेशन भी नहीं करनी पड़ेगी। इनफैक्ट कहता है चार सौ में से हमने सिर्फ ढाई सौ शेयर ही री इशू करें और क्रेडिट अस्सी पेड अप फिफ्टी पर शेयर। मतलब कहने का मतलब है फोरफिटेड वर री इशू क्रेडिट एट्टी, हम आपको क्रेडिट कर देंगे एट्टी और फिफ्टी पर शेयर, यानी पचास रुपए आप दीजिए हम आपको अस्सी दे देंगे। यानी हमने ढाई सौ शेयर री इशू कर दिए एट द रेट कितने का? पचास का। लेकिन उसके बदले सर्टिफिकेट आपको अस्सी का ही मिलेगा। द फाइनल कॉल reissue हो चुका है, सेकंड कॉल के बाद reissue भी हो चुका है, उसके बाद फिर फाइनल कॉल मांगा गया इंक्लूडिंग एरियर सेकंड कॉल। और जब फाइनल कॉल पे आए ना तो एक व्यक्ति जो ढाई दो सौ वाला था ना फेल, ये पैसे दे गया। समझ रहे हो क्या कहानी है? ठीक है, ये आपके बुक में है question, journalise the transaction including the cash books of the company है, ठीक है। बुक में कौन सा नंबर है? सिक्सटीन क्वेश्चन आपके बुक में भी और सिक्सटीन यहाँ पे भी। क्या क्वेश्चन समझ में आया? क्या पांच मिनट आपको दे पहले अपना दिमाग चलाने के लिए, फिर पांच मिनट बाद मैं पूरा कर दूंगा। सभी बच्चे पांच मिनट इस क्वेश्चन को मैंने देखो पूरा समझा दिया है, आप कर सकते हैं ट्राई एक बार, कितना करेंगे उसके बाद फिर मैं करके दिखा दूंगा, ठीक है। पांच मिनट का टाइम दे रहे हैं बस आपको। चलिए सर करें ट्राई। चलिए फटाफट से हम ना करते जाते हैं। पहली एंट्री आप देखते जाइएगा, एंट्री आपके पास हालांकि किताब में भी आंसर होता है लेकिन मैं करता जा रहा हूं। और प्रोग्राम वाले को दो वॉल्यूम मिला था, एक ही मिला था? दिखाना क्या है इसमें चेंजेस, इसमें सिर्फ क्वेश्चन है, उसमें क्या है दूसरे वॉल्यूम में सिर्फ प्रैक्टिकल है। ये पतली कर दी थोड़ी बहुत, ये ठीक कर दी वैसे, इनके दोनों इसी में ही होंगे। चलो चलो सर हम इधर उधर की बातें छोड़ के इधर आ जाते हैं। सबसे पहले entry bank to share application, ठीक है सर कितनी होगी बैंक टू शेयर एप्लीकेशन में? एक लाख बीस हजार। कैसे? क्योंकि बारह हजार इंटू दस, वन ट्वेंटी। अब आ जाएगा share application to equity share capital, bank से कुछ जाएगा नहीं तो calls in advance, calls in advance या फिर अलॉटमेंट एडवांस जैसे आपने लास्ट क्लास में बोला था, एक बीस, क्योंकि दस हजार शेयर है तो ये तो दस ही जा सकता है, इससे ऊपर तो जा नहीं सकता, और एडवांस हो जाएंगे हमारे बीस हजार। अब करेंगे share allotment to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। तो सर शेयर अलॉटमेंट कितने होंगे सर? दस हजार से और इंटू में चालीस, चार लाख, और ये दो लाख और दो लाख। बैंक में जब पेमेंट अभी तक कोई फेलियर है या नहीं है? कोई फेलियर नहीं है। तो बैंक में मेरे चार लाख आने थे जिसमें से बीस हजार नहीं आएंगे, दैट इज थ्री एट्टी।
Calls in advance बीस हजार और टू शेयर अलॉटमेंट चार लाख। यहाँ तक देख लीजिए क्योंकि फेलियर वगैरह आ गए। यहाँ तक बिल्कुल बेसिक एंट्री, किसी बच्चे को डाउट, जितने बच्चे लाइव हैं तो आप बता सकते हैं, किसी को भी थोड़ा भी डाउट हो तो बता दीजिए यहाँ तक एंट्री। फिर इसके बाद कहानी आएगी फर्स्ट कॉल की, जल्दी जल्दी बता दीजिए फटाफट। फर्स्ट कॉल पे चले, share first call to equity share capital. Sir यहाँ पे फर्स्ट कॉल का अगर हम देखें तो फर्स्ट कॉल हमारा बीस का है, ठीक है, तो दस हजार शेयर इंटू में बीस यानी दो लाख। अब यहाँ से समझिएगा, मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ जहाँ से कॉम्प्लिकेशन आ रहा है। जब हम बैंक में पैसे लेने जाएंगे ना, बैंक अकाउंट डेबिट, जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे बैंक अकाउंट डेबिट, तो हमारे आने कितने चाहिए सर? दो लाख। अब दो लाख में से अगर हम बात करते हैं सर, एरियर भी हो गया, एरियर कितने हुए? चार सौ शेयर, तो चार सौ शेयर इनटू में बीस। सर यहाँ पे आपने पिछली क्लास वाली तो कुछ भी नहीं करी, ये वाली जो इतनी लंबी चौड़ी करी थी, अप्लाई अलॉटेड ये वो कुछ नहीं करा। तो जी यहाँ पे इसलिए नहीं करना क्योंकि यहाँ पे क्या था, आप ध्यान दोगे, पिछली क्लास को मैं लेके चल रहा हूँ, यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो एडवांस यही था और यही फेल हो गया था। अब इस बार क्या है, इस बार आप ध्यान से देखो तो है ना, क्या है कि एडवांस यहाँ के लिए है और कोई यहाँ पे फेल आगे फेल हुआ, तो जब एडवांस खत्म होने के बाद फेल होता है तो नॉर्मल ट्रांजैक्शन बन जाता है एरियर, उसमें अप्लाई अलॉटेड इतना ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं होती। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है ना। नहीं तो बच्चे कई बार सोचते हैं यार यहाँ पे तो किया वहाँ पे नहीं किया तो प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बैंक में पैसे आठ हज़ार तो कितना आ जाएगा, one ninety two, calls in arrear आठ हज़ार। मैंने इनको नोटिस दिया भैया पैसा दे दो, लेकिन इन्होंने नहीं दिया। मैंने बोला ठीक है भाई कोई बात नहीं मत दो। इनके शेयर क्या कर लिए मैंने, तो अब यही फोर फीचर होंगे, ध्यान देना यही होंगे। तो क्या होगा sir, equity share capital account debit, premium आएगा नहीं, to share forfeiture to calls in arrear.
सर कितने आएंगे सर इसके? 400 शेयर, और 400 शेयर अगर देखा जाए तो ये और ये यहाँ फेल हुआ है तो 20, 20, 40 और 10 50, तो इंटू 50 तो 20,000। और इसने पेमेंट कितना किया? 400 इंटू में 30। सर 30 कैसे किया सर? देखो 10 तो ये दिए और 20 ये भी दे चुका है, यहाँ तो फेल ही नहीं हुआ ना, तो आगे फेल हुआ, तो 20 और 10 30। प्रीमियम को हम काउंट करते नहीं हैं, तो आपका 12,000 और ये 8,000। reissue हमने इसका भी नहीं किया, सेकंड कॉल के बाद reissue किया हमने, ठीक है ना। reissue हमने सेकंड कॉल, अब सेकंड कॉल मांग ले हम, शेयर सेकंड कॉल, यहाँ पे पंगा है, और टू इक्विटी, तो सर कितने शेयर होल्डर हैं, लेकिन जो फोर फीचर हो गए हटा दो, और अब मांगेंगे सेकंड कॉल कितने का है, कितने का है हमारा, 30 का है ना, तो यहाँ पे 30 रुपए, 2000। अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे तो बैंक में पेमेंट आएगा सर, आना था 288, लेकिन यहां भी एक व्यक्ति फेल हो गया फिर से, पीछे वाला तो खत्म ही हो गया, यहां फेल हो गया, जिसके पास कितने शेयर थे, 200 शेयर, तो 200 शेयर इंटू में 30 है ना, 30 का ही है ना, 30 यानी 6000, तो 6000 माइनस हो गए तो 282 कॉल्स इन एरियर और 2 शेयर अलॉटमेंट कितने, 280 अलॉटमेंट नहीं सेकंड कॉल, ठीक है, क्या लिख दिया, शेयर सेकंड कॉल। चलिए अब क्या करना है बताओ, कौन बच्चा बताएगा अब क्या करना चाहिए, जितने बच्चे लाइव में बताइए अब क्या करना है बताओ जल्दी से। हाँ अब पहले reissue की एंट्री होगी, सवाल में देखो फाइनल कॉल तो बाद में करा है, reissue पहले हो गया है, ठीक है ना। तो अब reissue की एंट्री अगर हम करें कैसे करेंगे, बैंक और पूरे शेयर नहीं करें तो सिर्फ 250, और उसके बदले पैसे कितने मिले 50, शेयर फोर फीचर से नुकसान कितने हो गए 250 इंटू में 30, और 2 इक्विटी share capital में कितने क्रेडिट करेंगे 250 इंटू में 80, 80 का ही तो प्रॉमिस किया था, 12,500।
बीस हजार। अब कैपिटल रिजर्व निकालना पड़ेगा पहले, जब री इशू हो जाए ना उसी टाइम आपको कैपिटल रिजर्व निकाल लेना। समझ में आ रही है बात? तो सर री इशू हो गया तो अभी फटाफट से कैपिटल रिजर्व निकाल लेते हैं। और कैपिटल रिजर्व कैसे निकाला जाए? कैपिटल रिजर्व निकालने के लिए हम यहाँ कैलकुलेशन, टोटल पैसे अगर इसकी कमाई की बात करें ना शेयर फोरफीचर के टाइम पे, तो कितने पैसे कमाए थे? बारह हजार। और बारह हजार जो कमाए थे कितने पे कमाए थे पता है आपको? चार सौ शेयर। और री इशू कितने पे हो गए? ढाई सौ। तो एक बार कन्वर्ट कर लिया जाए, सेवन थाउजेंड और सेवन थाउजेंड नुकसान कितने का कर बैठे हम? तो कैपिटल रिजर्व में कुछ जाएगा क्या? तो इस एंट्री में नो कैपिटल रिजर्व, आप बुक में भी चेक कर सकते हो, लिखना नहीं है कि नो कैपिटल रिजर्व, एग्जामिनर को पता है कि यहाँ कैपिटल रिजर्व जाएगा नहीं, तो आपको कुछ भी इसके बारे में एक्स्ट्रा मेंशन करने की कोई जरूरत है ही नहीं। टू एटी एट होगा, बिल्कुल सही, सत्यम का जवाब। अब हम क्या करेंगे, कॉल सेकंड नहीं sorry final call, third call बोल लो, फाइनल कॉल। तो अब करो शेयर फाइनल टू। अब कौन बच्चा बताएगा कितने शेयर मांगे, कितने से? देखते हैं आप कितना ध्यान से कर रहे हो। मैं कितना करूं यहाँ पे, दस हजार थे क्या, दस हजार इंटू कर दें, फाइनल कॉल बीस का है बीस, तो फिर चार सौ शेयर घटा दे जो फोर फीचर हो गया, चार सौ शेयर माइनस करके कर दें इंटू बीस, बताइए। बच्चों ने बताया अंठानवे सौ पचास करिए सर, और जिसने भी बताया अट्ठानवे सौ पचास करिए बिल्कुल सही बताया। री इशू भी तो हो गए, तो हमारे पास टोटल कितने थे, यहाँ कैलकुलेशन कर रहा हूँ, दस हजार, दस हजार में चार सौ पहले निकल गए और वापस से ढाई सौ आ गए, तो अल्टीमेटली कितने हो गए, समझे? मैंने पूरा बता दिया, जितने गए हटा दिए, फिर आए तो जोड़ दूंगा ना, तो इंटू में बीस। यहां भी गड़बड़ करेंगे बच्चे, ये आ गया वन नाइन्टी सेवन। अब तो कुछ रहा ही नहीं। बैंक पे एक पॉइंट याद रखना है जो कि मैं करके दिखा रहा हूं। अब बैंक में जब पेमेंट लेने जाएंगे, देखो मैं कोई फॉर्मेट फॉलो नहीं कर रहा, रफली कर रहा, लेकिन मैं आप सभी बच्चों को बोलूंगा पेपर दिखाया था आपने भाई ढंग से नोट करके चलना है, नहीं तो एग्जाम में यही आदत बन जाती है और वो फिर आपको दिक्कत दे जाती है। बैंक में जाएंगे वन नाइन्टी सेवन, लेकिन कोई फेलियर तो है नहीं यहाँ पे, और जिसने पहले कभी पैसे नहीं दिए थे वो दे के जाएगा तो वो ऐड हो जाएगा। कॉल्स इन एरियर, कितने पैसे एरियर थे सर? एरियर थे सर, एरियर थे सर छः हजार, तो ये छः हजार और आ गए हमारे पास, प्लस छः हजार, तो ये आ गया दो लाख, दो लाख तीन हजार।
किसी बच्चे को नहीं दिखे तो मैं दोबारा करता हूँ। दो लाख तीन हजार, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे हम, टू शेयर फाइनल, अगर नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, थोड़ा स्क्रीन को कम करके पूरा दिखा देते हैं। दो लाख, अब ये वन नाइन्टी सेवन, अब देखो यहाँ पे क्या आएगा, कॉल्स इन एरियर, ये जाके हमारा पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। बताइए किसी का कोई डाउट क्लियर है आपको? एक क्वेश्चन और दे दिया जाए, चलिए। इसके देखो आंसर भी है आपके पास ना, मैं सही बोल रहा हूं अगर आंसर है आपके पास या नहीं है? है सर, इसके सबके आंसर है, बट ये आपके लिए चैलेंज है ये क्वेश्चन, और मैं ये होमवर्क में भी छोड़ूंगा, फिर मैं इसकी अलग से वीडियो बना के डाल दूंगा आपके लिए। हाँ अभी देख लो, जितना दिमाग लगाना है लगा लो, इसमें आपके सामने क्वेश्चन है, ये एक तरीके से चैलेंज है आपके लिए। लास्ट एंट्री बता देते हैं, लास्ट एंट्री में क्या था कि हमारे टोटल जो एरियर थे वो भी पेमेंट करके जा रहे थे, तो 6000 वाला जो एरियर 200 शेयर का था तो बस एड ऑन कर दिया बस मैंने। ये चैलेंज है और ये होमवर्क में भी है।